Hello friends and welcome to Sassy Guidance, आजका हमा topic जो है One Word Substitution का है, यह second practice set है One Word Substitution का इसमें जो है हमने 20 One Word Substitution लिये हैं, यह important One Word Substitution है कि यह ऐसे One Word Substitution है, जो repeat होते हैं, exams में, तो चलिए, शुरू करते हैं आज का पहला One Word Substitution, तो पहला One Word Substitution क्या दिया हुआ हैं कि the first public speech delivered by a person, यानि जब किसी द्वारा अपना पहला speech जो है publicly दिया जाए उसे क्या कहते है maiden speech ठीक है तो first public speech delivered by a person का substitution क्या हो जाएगा maiden speech और इसमें inaugural speech दिया हुआ तो inaugural speech क्या होता है inauguration means होता है उद्घाटन तो inaugural speech हो जाएगा उद्घाटन बासन तो ठीक है तो यह था इसमें क्या दिया हुआ है कि the theft आप another person's writings are ideas and passing them आप as once own यानि किसी दूसरे वेक्ति की राइटिंग चुरा लेना यानि कि उसके साहित को लेखन को चुरा के आजे अपने लेखन के रूप में publish कर देना तो इसे क्या कहते है plagiarism यानि इसकी मीनिंग क्या होती है साहित चौरी त्यानि कि उसने किसी के साहित की चौरी कर ली तो यह हो जाएगा plagiarism ठीक है इसमें सब यूज हुआ बर्गलरी बर्गलरी मींस होता है सेंधमार्णा पाइरेसी मींस होता है समुद्री चौरी और फिल प्रेज मींस होता है छोटी चौरी तो यहां पे इस रहता है इसमें क्या दिया हुआ है कि one who has suddenly gained new wealth, power or prestige कोई वेक थी suddenly यानि कि अचानक से उसे wealth, power or prestige मिल जात उसे कहते हैं power venue तो इसका substitution क्या हो जाएगा power venue तो one who has suddenly gained new wealth, power or prestige मिल्स हो जाएगा power venue ठीक है तो यह था third sentence, अब next देख लेते हैं, fourth number fourth क्या है कि यानि कि जो woman का supporter हो, woman के welfare के लिए जो काम करता हो उसे बोलते हैं feminist, feminist हो जाएगा इस supporter आपदा काजा वुमेन का substitution हो जाएगा feminist ठीक है, इसमें यूज हुआ है extreme pure एक सब्दिये है आपसल में extreme pure means होता है बीना तयारी के भासर देना, यानि कि आप कोई speech दे रहे हैं और उसकी preparation ना करके जाएं ठीक है तो बीना तयारी कि जब हम speech देते हैं तो उसे extreme pure बोलते हैं ठीक है तो यह था fourth number चलिए fifth one word substitution देखते हैं फिर्थ क्या दिया हुआ है कि one who believes that everything is predestined यानि कि जो व्यक्ति इस पर परवसा करता है कि सब कुछ पहले से ही लिखा गया है लिखा हुआ है यानि कि everything is predestined तो उसे कहते हैं भागवादी यानि कि fatalist हो जाएगा तो इसका substitution क्या हो जाएगा fatalist one who believes that everything is predestined predestined तो क्या हो जाएगा fatalist इसका substitution यह था fifth number चलिए next देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है कि the absence of line order यानि कि जहाँ पर line order absence हो यानि कि line order जहाँ पर ना हो वहाँ क्या हो जाएगा energy अरा जबता जहाँ पर line order ना हो वहाँ अरा जबता होगी यानि कि energy हो जाएगा तो इसका substitution क्या हो जाएगा the absence of line order का substitution energy हो जाएगा fourth option तो यह था sixth number चलिए अब next देख लेते हैं seventh number substitution इसमें क्या दिया हुआ है कि the original inhabitants आफे country यह क्या होती है original inhabitants यानि कि mool-niva su mool-niva su किसी कंटे के कौण क्या कह जते हैं aborgensабorgens होते मोल निवासी इसमें confusion क्या होता है primitive के साथ बहुत ही confusion होता है लोगों को primitive में बता दिता हूँ क्यों होते हैं primitive होते हैं किसी civilization के early stage में जोगत्य होते हैं उन्हें primitives कहते हैं ठीक है तो मोल निवासी तो अभी भी पाए जाएंगे कि मोल निवासी कौन होते हैं जिनके की पूर्वज सेम उसी कंठी में होँ उसी कंठी के होँ तो उस वेक्थ को मोल निवासी कहा जाएगा aborigins कहा जाएगा जबकि primitive क्या होता है कि किसी civilization की early stage में जो वेक्थ है उन्हें primitive कहा जाएगा, ठीक है, तो sentence क्या था, the original inhabitants, आप है country, इसका क्या हो जाएगा, more निवासी, यानि कि above regions, c part हो जाएगा, यह था 7th number, चले next देखते हैं, 8th, इसमें क्या दिया होगा कि, a writing that cannot be read, यानि कि I say writing, यानि कि ऐसा लेखन जो कि पढ़ान ना जासके, उसे बोलते हैं, eligible, वी पार्ट, उसे eligible बोलेंगे, अब पठनी है, इसी का उल्टा क्या होता है, eligible, eligible क्या हो जाएगा, पठनी, यानि कि I say writing जो पढ़ी जासके, the writing that could be read, यानि जो writing पढ़ी जासके, उसे eligible बोलेंगे, और जो writing पढ़ी ना जासके, उसे eligible बोलेंगे, ठेक है, तो यह था 8th number, 9 number इसमें क्या है कि, one who is between 80 and 89 years, उसे बोलते हैं, octogenarian, octogenarian को बोलते हैं, जिवेक ती 80 और 89 years के बीच में हो, जिसकी age, इसी तरह 9th generation क्या हो जाएगा, जो 90 to 99, यानि कि 90 से 99 के बीच में ह हो, और 6th generation हो जाएगा, इसी तरह, 60 to 69, और 7th generation हो जाएगा, 72 to 79, ठीक है, यह था 9th number sentence, अब निच्ट देख लेते हैं, इसमें क्या है कि, the study of worms and insects, तो worms and insects की study को बोलते हैं, entomology, entomology हो जाएगा, ठीक है, तो इसमें deep art में दी है, paleontology, paleontology क्या होता है, जीवास में विज्ञान का अध्या, और ornithology होता है, पच्छी विज्ञान का अध्या, टाक्षी डर में होता है, मृत जीवों के, जो skin होती, खाल, उससे समद्धित अध्यान को बोलते हैं, तो चलिए, यह 13 number, डेक्ट देख लेते हैं, 11 number sentence, क्या दिया हुआ है कि, a person who shows up his learning, यानि कि ऐसा विखते हैं, जो अपनी learning को swap करता हो, उसे बोलते हैं, पेड़न्ट, ठीक है, जो अपनी learning का दिखावा करता हो, यानि कि अपनी knowledge का दिखावा करता हो, उससे पेड़न्ट बोलेंगे, तो sentence क्या था, a person who shows up his learning, तो इसका substitution हो जाएगा, पेड़न्ट, तो चल समिधान सभादवारा लिखित समिधान आयमारे यहां, उसी तरह रिटेल लाफ है legislative body, उसे बोलते हैं statute, ठीक है, यानि कि कि किसी समिधानिक संस्थादवारा लिखा गया कानू, उसे बोलते हैं statute हो जाएगा, चलिए next देखते है, 30 number इसमें क्या दिया हुआ है, कि special trial of the head of the state by the parliament, यानि कि parliament दोरा जो head of state के उपर special trial चला जाता है, जैसे कि हमारे यहां head of state कौन है, राष्टपत, उनके उपर जो special trial चला जाता है, उसे क्या बोलते हैं, महा भीयोग, impeachment, तो वही हो जाएगा हाँ कि, special trial of the head of state by the parliament, जैस हो जाता है impeachment, यानि कि महा भीयोग, तो यह हो लेते हैं, इसमें क्या है कि, one who eats human place, यानि कि जो human place खाता हो, उसे बोलते हैं, नर्व अच्छी, यानि कि carnival, ठीक, तो इसका substitution हो जाएगा, carnival, one who eats human place, हो जाएगा, carnival, जैसे देखते हैं, फिप्टी नमबर, इसमें क्या दिया है, कि ability to go on in spite of difficulty, यानि कि कठिनायों के बाव perseverance, निरंतर प्रयत्न करना, कठिनायों के बावजूद, उसका क्या हो जाएगा, perseverance, तो sentence क्या था, ability to go on in spite of difficulty, का substitution हो जाएगा, perseverance, ये था 15 नमबर, नेक्स्ट देख लेते हैं, 16 नमबर, इसमें क्या है, to die in water, or any other liquid, because one is unable to breathe, ठीक है, त्यानि कि कोई वेर्थी किसी liquid में, water, or any other liquid में, डूब जाए, यानि कि breath ना ले पाए, यानि कि उसमें डूब जाए, डूब के मरना, ठीक है, तो क्या होता है, ड्रॉन, क्योंकि सास ना ले पाने का मतलब क्या था, वो, जीवित चीज थी, जीव, live things थी, जो कि मर गई, ठीक है, तो उसका ड्रॉन हो जागा, क्योंक जीवित चीज, यानि कि जीवित चीज जब डूबती है, तो उसे ड्रॉन बोलते हैं, और अगर निर्जीव चीज डूब जाए, तो उसे सिंक बोलते हैं, निर्जीव चीज, जैसे कि कोई प्लेन डूब जाए, समुद्र में, उसे क्या बोलेंगे, सिंक बोलेंगे, लेकि तो क्या हो जाएगा ड्रॉन इसमें क्या दिया हुआ है ए नंबर आप सिप्स वहिकल्स ट्रेवलिंग टुगेदर अंडर दा स्कॉर्ट अंडर दा स्कॉर्ट मिंस होता है सुष्छा के गेरे में जब भी कोई ग्रूप यानि कि सिप्स और वहिकल्स का कोई ग्रूप का सुष्टिट्यूशन हो जागा कंवोई चलिए निएकश्ट देख लि tweeting नंबर इसमें क्या है कि टुट डिस्ट्राय क कंप्लीट में कवंत्प्रेटर्ली का होता है एट रहे लिये नैंने कि पूरी तिरह से खतम कर देना तो टू डिस्ट्राय कंप्लीटोशन हो जाएग यह था 18 नमबर चले नेक्ष्ट देख लेते हैं 19 नमबर इसमें क्या दिया हुआ है कि I an object are portion serving as a sample जब यह हम किसी production का कोई एक part उसके sample के रुप में दिखाते हैं तो उसे बोलते हैं इस पेसिव में यानि कि नमूने के रुप में जो हम कोई चीज को दिखाते हैं संपल तो उसे बोलते हैं स्पेसिव में तो sentence था an object are portion serving as a sample इसका substitution हो जाएगा स्पेसिव में यह था 19 नमबर चले नेक्ष्ट देखते हैं last sentence क्या दिया हुआ है कि the practice of submitting a proposal to popular vote यहाँ पर क्या हो जाएगा कि लोगों के बीच में रखना वोट के लिए तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि लोगों के बीच में जब भी हम किसी मुद्द्य को रखेंगे वोट के लिए उसे बोलते हैं referendum यानि कि जन्मत संग्राय तो sentence क्या दा the practice of submitting a proposal to popular vote यानि कि जब लोगों से हम वोट डालने के लिए यानि कि जन्मत संग्राय कराएंगे तो उसे क्या बोलेंगे referendum जन्मत संग्राय यह था इसका substitution तो यह थे आज के यह 20 वनवर संग्राय थे जो की रिपीट होते रहते हैं एक जांस में तो आई होब कि आपको आज कई वीडियो पसंद आया होगा तो इसे लाइक एंड सेर करना ना भूलें और अगर आभी तक आपने माय चाहिए को सब्सक्राइब ने किया है तो सब्सक्राइब जोर कर ल यह जो आपको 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 आपक